दोस्तों आज बात करेंगे कल के बाजार के बारे में। और आज मार्केट में आपने मॉर्निंग में देखा कि सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी ने वर्क किया। जाके देखिएगा एक मिनट से लेकर देखिएगा टेन मिनट तक Nifty का मोमेंटम किधर रहा, नीचे की तरफ ड्यू टू इन्फोसिस। और Nifty बैंक में भी सेम चार्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो स्कैल्पिंग की ये स्ट्रैटेजी वर्क करी। जब मार्केट में ज्यादा वोलेटिलिटी है, आज सीखने को क्या मिला, जब मार्केट में ज्यादा वोलेटिलिटी हो, first thing, second thing market uncertain हो, पता ना हो कि किस मोमेंट पे मार्केट देखिएगा अपनी चाल को बदल सकता है, तो उस समय छोटे पॉइंट्स लेकर आपको उस दिन की ट्रेडिंग को अलविदा कह देना चाहिए। तो ये बेस्ट सिनेरियो रहता है। जो डे एंड तक साइडवेज मार्केट में ट्रेड करते रहे वो शायद देखेगा अच्छा प्रॉफिट तो बना भी नहीं पाए होंगे और प्रॉफिट बनाया होगा वो भी गवा दिया होगा। तो सबसे पहले हर एक दिन से लर्निंग लेना शुरू करिए, एक कॉपी बनाइए, अपनी मिस्टेक लिखना शुरू करिए और आपको तीन महीने में इतना बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा जो आपने अब तक अपनी लाइफ में नहीं देखा होगा। तो ये चीज़ आपको सबसे पहले करनी है। तो सबसे पहले आज बात करेंगे कल का क्या सिनेरियो है। तो कल का सिनेरियो अभी तक तो क्लियर नहीं है, टू बी फ्रैंक अभी तक क्लियर नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है तीन चार कंसर्न तो ऐसे हैं जो मार्केट के लिए एकदम अच्छे नहीं हैं। अब यहाँ पे एफ I I trap करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर एफ I I बिल्कुल इसको इग्नोर कर रहे हैं कि उन्हें लगता ही नहीं है ये कोई बड़ी अपडेट है, और या फिर देखिएगा अभी सर्टेनिटी देना नहीं चाहते एफ I I market को जब तक न्यू ईयर नहीं आ जाता। तो ये आपके लिए भी, तो आप देख सकते हैं US ten year bond yield, thirty year bond yield अभी कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है, जस्ट फ्लैट है। आप देख सकते हो पूरा दिन फ्लैट टेस्ट देखने को मिली। आगे बढ़ते हुए अगर आप देखेंगे तो क्रिप्टो मार्केट थोड़ा सा शांत है, सुस्त है, क्योंकि आप देख रहे हो बिटकॉइन कल भी गिर रहा था, आज भी गिर रहा है, एथेरियम में भी काफी अच्छा फॉल है आप देख सकते हो, और कुछ अच्छे क्रिप्टो में भी डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो क्रिप्टो तो बिहेव कर रहा है सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी पे, जो कि सर्टेन व्यू है, क्योंकि आपको भी पता होना चाहिए दो पैन जो पैनिक है मार्केट के लिए, वो है एक रेड सी, जो आपको पता है। तो अगर आप देखेंगे रेड सी, वहां का जो एक कॉलिजन है जो हूती ग्रुप कर रहा है वो थोड़ा सा पेनफुल है। सेकेंड थिंग देखिएगा जो है आपको देखने को मिल रही है कि यहां पे अब अगर ऐसा होता है कि जो क्लैश है इसराइल का वो बढ़ता है तो इन्फ्लेशन पे कितना इंपैक्ट है, उसके लिए कितना प्रिपेयर्ड है मार्केट। तो ये दोनों चीजें थोड़ा सा देखिएगा आपको देखने को मिल रही हैं। तो बिटकॉइन, इथेरियम, क्रिप्टो मार्केट भी अभी आपको डाउन देखने को मिल रहा है। आईएनआर सेम टू सेम, कोई बड़ा पैनिक नहीं है।
अभी इस समय तक कोई भी बड़ा पैनिक आईएनआर में नहीं देखने को मिल रहा। इसकी बड़ी वजह यह भी हो सकती है क्योंकि डॉलर में काफ़ी बढ़िया क्रैश हुआ है। सेकेंड थिंग क्या है, हमारे पास फॉरेक्स बहुत ज़्यादा है, तो आपको पता है कि आरबीआई फॉरेक्स में पोजीशन भी बना रहा होगा, तो उस कारण से देखिएगा आईएनआर में काफ़ी स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है हमारे अपने मार्केट के लिए, बहुत बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है। तो यहाँ पे भी फ्लैटनेस है, आप देख सकते हो कोई बड़ा मोमेंटम यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा। अब बात करेंगे यहाँ पे कॉमोडिटीज की, तो गोल्ड अप है, आप देख सकते हो, सिल्वर अप है, मेटल्स में काफ़ी अच्छी देखिएगा आपको देखने को मिल रही है, अच्छी शुरुआत देखने को मिल रही है। लेकिन मुझे क्रूड को लेकर अभी तक ये 74 डॉलर पे आ चुका है, ब्रेंट ऑयल 80 डॉलर के आसपास है। क्रूड को मुझे देखना है कि लाइक अगर कोई लिटिल बिट कॉशियस एलिमेंट आते हैं रेड सी से तो क्या क्रूड बिहेव करता है, क्रूड किस तरीके से बिहेव करता है, वो जानना बहुत ज़रूरी होगा। लेकिन उसके लिए आपके से मैं यही कहूंगा कि आप स्टॉप लॉस मेंटेन रखें। लॉस लीजिएगा तो छोटा ही लीजिएगा, छोटा इन द सेंस एक रिस्की फैक्टर, जितना रिस्क मैनेज हो सके। अब बात करेंगे Nifty फ्यूचर्स काफी अप है, लेकिन डाउ फ्यूचर्स में ऐसी कोई बड़ी तेजी नहीं है। लाइक अगर आप मॉर्निंग से देख रहे होंगे, आपने ट्रेड किया होगा आज, तो डाउ फ्यूचर्स में आज कोई बड़ी तेजी नहीं थी और टेक फ्यूचर्स में भी कोई भी बड़ी तेजी नहीं देखने को मिल रही है। तो अगर आप अमेरिका की बात करें तो अमेरिका से कोई भी क्लियर इंडिकेशन नहीं आ रहा है। Nifty फिफ्टी की बात करें तो ठीक ठाक मूड और माहौल रहा। Nifty बैंक की बात करें तो ठीक ठाक दोनों साइड का माहौल रहा, सपोर्ट भी हिट हुआ और रेजिस्टेंस भी आपको हिट होते हुए देखने को मिला, जो बताया गया था सैंतालीस सात सौ सत्तर का। कल के लिए मेरे लिए देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट है Nifty के लिए, Nifty के लिए मुझे लगता है टू वन देखिएगा फोर एट जीरो और टू वन देखिएगा फाइव टू फाइव, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेंगे। यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा प्रेशराइज हो सकता है, जैसे आज अचानक से Nifty नीचे चला गया था, तो यहाँ पे मुझे लगता है sell on rise strategy work कर सकती है। नीचे की तरफ अगर 380 का लेवल टूटता है तो 300 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं Nifty में। इसके लिए आप हमेशा रेडी रहिएगा। 380 का अच्छा सपोर्ट है, 300 देखिएगा यहाँ पे आपको पता है बेस बनाए हुए मार्केट यहाँ पे। Nifty बैंक की बात करेंगे तो मेरे लिए अब सबसे पहले तो आपको पता ही है four seven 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 zero मेरे लिए रेजिस्टेंस है, फिर four seven eight four zero और फिर मेरे लिए है four seven nine four zero, यानी कि यहाँ पे ये रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे हर टाइम मार्केट प्रेशराइज होगा और सबसे बड़ी बात है नीचे की तरफ पहला ही लेवल है four seven five seven five six zero और ये टूटता है तो फोर सेवन फोर फोर जीरो तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.